आज हम बनाएँगे चावल की मलाईदार खीर। बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती है। इसमें हम मावा का यूज़ नहीं करेंगे, पर फिर भी मावे जैसा टेस्ट इसका आ जाता है। कोई त्योहार हो या कोई शुभ काम, चावल की खीर तो बनती ही है। भगवान जी को भोग चढ़ाने के लिए भी हम चावल की खीर बनाते हैं। हाय एवरीवन, मैं हूँ Deepali, welcome to my channel the pure veg kitchen. तो चलिए फिर बहुत ही टेस्टी लगने वाली मलाई जैसी ये चावल की खीर बनाना शुरू करते हैं। आधा कटोरी हमें चावल लेने हैं। मैं यहाँ पर छोटे दाने वाले चावल यूज़ कर रही हूँ। इसमें हम पानी डाल के इसे अच्छे से वॉश कर देंगे। दो तीन बार पानी से वॉश कर दे और पानी को ड्रेन आउट कर देंगे। अब चलते हैं आगे की प्रोसेस में। एक पतीले में हमें एक टेबलस्पून घी गरम कर देना है और जब घी हल्का सा मेल्ट हो जाएगा तो हम इसमें जो चावल हमने धोकर रखे थे वो ऐड कर देंगे और दो चम्मच कटे हुए बादाम, दो चम्मच कटे हुए काजू मिला देना है। दो चम्मच हम इसमें किशमिश मिलाएँगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हो। अब हमें इसे दो मिनट तक स्लो फ्लेम पे भून लेना है। इससे खीर को बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। अब हम इसमें दूध मिलाएँगे, तकरीबन 500 सौ दूध मिला देना है। ये चावल को हमें दूध के साथ अच्छे से पकाना है जब तक कि चावल गल नहीं जाते। ये आप देख सकते हो कंसिस्टेंसी, बस चावल पक जाए उतना ही दूध हमें इस वक्त इसमें मिलाना है, बाकी हम बाद में ऐड करेंगे। ढक्कन रख के हम इसे 15 मिनट तक पकने देंगे और हाँ, बीच बीच में चेक करते रहेंगे। अभी हम खोल के चेक कर लेते हैं तो आप देख सकते हो चावल अच्छे से गल गए हैं। परफेक्ट। बस इसी स्टेज पे हमें करना यह है कि एक मथनी लेनी है और उसकी मदद से हम चावल को थोड़ा सा क्रश कर देंगे। इससे क्या होगा, दूध और चावल सेपरेट नहीं होंगे और जो कंसिस्टेंसी चाहिए होती खीर को वो आ जाएगी। एक चौथाई कप चीनी मिला देंगे, इससे परफेक्ट मीठा बन जाएगा। एक कटोरी घर की फ्रेश मलाई मिलाएँगे थोड़े से दूध के साथ, इससे मलाई जैसी खीर बन के तैयार हो जाती है। अब हम इसे मिक्स कर देते हैं और एक कटोरी दूध मिलाएँगे। अब हम इसे मिक्स कर देते हैं और ये देख सकते हो आप कंसिस्टेंसी। स्लो फ्लेम पे हम इसे 10 से 12 मिनट तक पकने देंगे। बीच-बीच में इसे हिलाते रहे। आप इसमें इलायची पाउडर या फिर केसर मिला सकते हो, पर मैंने इसे सिंपल मलाई फ्लेवर का ही रखा है। 10-15 मिनट बाद हम इसे चेक कर लेते हैं और अभी आप देख सकते हो खीर की कंसिस्टेंसी परफेक्ट कंसिस्टेंसी के साथ मलाई खीर बनके तैयार हो गई है। जब यह ठंडी हो जाएगी तो और गाढ़ी हो जाएगी। फटाफट से सर्विंग कर लेते हैं। इसके ऊपर हम थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल के इसे सजा देंगे ताकि दिखने में अच्छा लगे। इंस्टेंट बनने वाली चावल की मलाई ड्राई फ्रूट खीर बन के तैयार है। भगवान जी को भोग चढ़ाना हो या फिर कोई स्पेशल ओकेजन हो, आप इसे घर पे ज़रूर बनाइए। बहुत ही जल्दी ये मलाई खीर बन के तैयार हो जाती है और टेस्ट में तो सुपर से भी ऊपर है। यकीन मानिए ये सबको बेहद पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए हर हर महादेव।